Hello friends, welcome to Studybuzz. आप में से जितने भी बच्चे XAT का एग्जाम अपीयर कर रहे हैं उनका एक फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है, सर पेपर को अप्रोच किस तरह से करें, क्या हमें स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए जिससे इस पर्टिकुलर एग्जाम में हम अपने score को मैक्सिमाइज कर पाए। तो भाई मैंने खुद couple of times XAT crack किया, XLRI कॉल रही है, तो आपके साथ शेयर करूँगा जो स्ट्रेटजी मैं फॉलो करता हूं, जिस तरह से आप भी अपने एग्जाम में मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हो। So my name is Saurabh Kothare, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे जितने भी वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इसके साथ ही इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल फॉलो कर सकते हो, डेली बेसिस पे quant, shortcut, vocabulary, word, GK updates आपको मिलते रहते हैं। तो सबसे पहले आप इस चीज को समझो एंड जो आपके माइंड में थोड़ा सा कंफ्यूजन है उसको क्लियर करो। आपका जो पेपर है वो 180 मिनट्स का है, करेक्ट? अब 3 आवर्स का आपका पूरा का पूरा एग्जाम है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसके ऊपर आपकी सारी की सारी चीजें डिपेंड करती है वो है आपका पार्ट 1। तो अभी आप पार्ट 2 के बारे में बिल्कुल मत सोचो। जब आप एग्जाम स्टार्ट कर रहे हो कि जीके में क्या आएगा, मैं ऐसे कैसे लिखूँगा, उसके बारे में आपको ज्यादा वरी अभी नहीं करना है, ठीक है। हाउएवर जो आपका पार्ट 1 है उस पर आपका 200% अटेंशन होना चाहिए पेपर के time. And the good part about this section is कि यहाँ पे कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं है आपके पास, आपके पास पूरे के पूरे 165 मिनट्स हैं। आप पे डिपेंड करता है आप तीनों के तीनों सेक्शन में किस तरह से टाइम डिवाइड करते हो। दो चीजें हमें याद रखनी है, एक तो हमें अपनी सेक्शनल कट ऑफ को क्लियर करना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं XLRI टारगेट कर रहा हूं, मैं XIMB टारगेट कर रहा हूं, वहां पे आपकी सेक्शनल कट ऑफ भी देखी जाती है। बाकी जो कॉलेजेस है वहां पे सेक्शनल कट ऑफ नहीं देखी जाती, ओवरऑल कट ऑफ देखी जाती है। तो यहाँ पे आपको सेक्शन भी क्लियर करनी है एंड जो आपका ओवरऑल है उसको आपको मैक्सिमाइज करना है। आप इसको कैसे करेंगे समझो यहाँ पे बात। भाई आपको सबसे पहले स्टार्ट करना है अपने स्ट्रॉन्ग एरिया से। अगर आप क्वांट में स्ट्रॉन्ग हो आप क्वांट से स्टार्ट करो, अगर आपको वर्बल एबिलिटी लगता है वर्बल से स्टार्ट करो। रीजन इसका ये है कि जब आप स्टार्टिंग में पेपर अटेम्प्ट करते हो ना तो आप पहले दूसरे क्वेश्चन में थोड़ा सा नर्वस होते हो, एंग्जाइटी होती है, और एक बार आपके दो तीन क्वेश्चन क्लिक हो जाए तो उसके बाद आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है एंड आप फिर बैक टू बैक क्वेश्चन करते चले जाते हो। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप पेपर को स्टार्ट कैसे कर रहे हो, पूरा एग्जाम के टाइम आपका माइंडसेट कैसे डेवलप हो रहा है, ठीक है। डिसीजन मेकिंग को मैं जनरली सेकंड सेक्शन रखता हूं क्योंकि थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, रीड करना पड़ता है, आंसर को सेलेक्ट करना पड़ता है, बहुत सारे एलिमिनेशन करने पड़ते हैं, तो मैं इसको हमेशा सेकंड में सॉल्व करता हूं। पहला सेक्शन आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो, आपका वर्बल स्ट्रॉन्ग है या फिर क्वांट स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। टोटल मेरे पार्ट 1 में 75 क्वेश्चन है। बहुत सारे बच्चे गलती क्या कर रहे हैं, बहुत बार कमेंट करते हैं सर यहाँ पे तो क्वेश्चन छोड़ने पे भी नेगेटिव मार्किंग होती है, 8 क्वेश्चन से ज्यादा अगर मैंने अनअटेम्प्टेड छोड़े तो वहां पे नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, तो क्या मैं क्वेश्चन में तुक्के लगा दूं? ये अप्रोच आपको बिल्कुल भी फॉलो नहीं करनी है। रीजन बीइंग भाई आपका ना जो नेगेटिव मार्किंग है अनअटेम्प्टेड की वो बहुत ज्यादा नहीं है, वो 0.10 है। हाउएवर अगर आप क्वेश्चन गलत कर रहे हो तो नेगेटिव मार्किंग डायरेक्ट आपकी 1/4 हो जाती है, दैट इज 0.25। तो इन सब चीजों को अंडरस्टैंड करना, तो आपका जो फोकस होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि उस ड्यूरेशन में आप जितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाओ वो आप अटेम्प्ट करो, मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट करो।
ये वाले फैक्टर को बिल्कुल भूल जाओ, ये साइकोलॉजिकली आपके माइंड के साथ प्ले करता है और इसका बहुत ज्यादा रेलिवेंस आपके कट ऑफ और चीजों से रिलेटेड नहीं रहता है। अब अगर मैं आपसे बात करूं कि भाई क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है, तो अगर मैं verbal ability and logical reasoning की बात करूं तो भाई यहां पे आप अराउंड देखते हो 16 क्वेश्चन जो है वो आपको कोर आरसी से मिल जाते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से, और बाकी जो आपके 9 से 10 क्वेश्चन है वो आपको नॉन आरसी मिलेंगे, जिसमें आपका एनालॉजीज के एक दो क्वेश्चन बन सकते हैं, ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं, जो भी आपके नॉन आरसी टॉपिक्स रहते हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि सबसे पहले आप ये वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो, क्योंकि देखो होता क्या है, जब हम आरसीज करने लगते हैं ना तो रीडिंग करते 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 कितना टाइम चला जाता है बहुत बार पता नहीं चलता और फिर एंड में हम पैनिक हो जाते हैं। तो आप ये कर सकते हो कि स्टार्टिंग में आप ये 9 से 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो, जितने भी क्वेश्चन आपसे बन पाए। यहाँ पे 2 से 3 क्वेश्चन आपको क्रिटिकल रीजनिंग के देखने को मिलेंगे, तो जितने क्वेश्चन आप कर पाओ पहले वो अटेम्प्ट कर लो। इन 9 से 10 में से लेट से आपने 7 टू 8 कर लिए, ठीक है, you are good to go. इसके बाद आप अपने सेकंड सेक्शन पे आ जाओ, जो आपका लेट से डिसीजन मेकिंग आप करना चाहते हो। तो डिसीजन मेकिंग में आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है कि ये सेक्शन आपके लिए मेक और ब्रेक बनने वाला है। मेक और ब्रेक इसलिए क्योंकि इस सेक्शन से बहुत सारे बच्चों का स्कोर बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाता है और काफी बच्चों का वर्बल क्वांट में अच्छा रहने के बाद भी डिसीजन मेकिंग में बहुत कम रह जाता है। तो भाई ये सेक्शन आपको बहुत ध्यान से करना है, आगे आपको बताने वाला हूं क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें आपको ध्यान रखना है। और इसके बाद अगर मैं बात करूं क्वांट एंड डीआई की, तो आपको अराउंड भाई 6 क्वेश्चन डीआई के मिल जाएंगे, जो कंपैरेटिवली इजी क्वेश्चन होते हैं, बहुत डिफिकल्ट नहीं होते। आपके सामने डेटा होता है, उसको आपको देखना है, सॉल्व कर देना है। बाकी जो 22 क्वेश्चन होंगे वो आपको यहाँ पे क्वांट सेक्शन के देखने को मिलेंगे, जहां पे जो मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन पिछले ईयर्स में एनालाइज किया गया वो यहाँ पे आपको अरिथमेटिक के मिलते हैं, उसके बाद एल्जेब्रा के मिलते हैं और 5 टू 6 क्वेश्चन आपको ज्योमेट्री के मिल जाते हैं। तो इस तरह से आप पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं आपसे quants में इंपॉर्टेंट चीजें क्या-क्या ध्यान रखनी है वो आगे आपको बताने वाला हूं। फिर जब आपका पार्ट 2 स्टार्ट होगा तो एक बात अपने माइंड में लेके चलना कि पार्ट 2 का रेलिवेंस बहुत बाद में आता है। जो भी आपकी कट ऑफ आएगी, चाहे वो XLRI की हो चाहे वो किसी भी कॉलेज की हो, वो पार्ट 1 के बेसिस पे आएगी। इंटरव्यू के बाद इन स्कोर्स को कंसिडर किया जाता है। तो जीके में भाई आप जितने क्वेश्चन करेक्ट कर सकते हो कर देना, यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, no negative marking in GK section. तो भाई सारे के सारे क्वेश्चंस आपको करने ही करने हैं, ऐसा मत सोचना यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। तो ये एक पर्टिकुलर सेक्शन है जहां पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और ऐसे कैसे लिखना है इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने आपको 42 43 मिनट्स का पूरा वीडियो दिया था, जिसमें मैंने एक एक चीज डिसाइड करी थी कैसे आपको भाई अपने थॉट्स को स्ट्रक्चर करना है, कैसे उसे पैराग्राफ की शेप देनी है। तो I hope आपने वो वाला वीडियो देख लिया। अगर नहीं देखा तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उसको देख लेना। ऐसे वाला पूरा का पूरा सेक्शन आपका क्लियर हो जाएगा। अब अगर हम डिटेल में बात करें तो सबसे पहले आप देखो आपका टारगेट स्कोर क्या होना चाहिए। देखो XAT में ना बहुत बार ऐसा भी होता है जो डिफिकल्टी लेवल होता है वो शफल होता है, वो चेंज होता है, कभी डिफिकल्ट हो जाता है, कभी थोड़ा सा इजी आ जाता है। बट अगर मैं एक बेंचमार्क बनाने की कोशिश करूं तो अगर आप 35 के आसपास अपना स्कोर ले आओ तो आप 95 प्लस परसेंटाइल पे पहुंच जाते हो। और मैं आपको एक्चुअल कट ऑफ दे रहा हूं XLRI की लास्ट ईयर की। भाई अगर आप देखोगे बीएम प्रोग्राम में आप जाना चाहते हो तो 94 परसेंटाइल आपको चाहिए थी as a male and 92 percentile as a female. और अगर आप एचआरएम कोर्स में जाना चाहते हो तो मेल इंजीनियर के लिए 93, फीमेल इंजीनियर के लिए 90, मेल नॉन इंजीनियर के लिए 90 और फीमेल नॉन इंजीनियर के लिए 87 परसेंटाइल। तो ये कट ऑफ यहाँ पे रहती है। अगर आप सेक्शनल कट ऑफ को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करोगे तो आप देख पा रहे हो 76, 74, 83 ये आपकी परसेंटाइल चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि सेक्शनल कट ऑफ आपको 90 प्लस परसेंटाइल ही चाहिए, नहीं, बहुत ही डिसेंट है। तो अगर आप 8 से 9 मार्क्स किसी भी सेक्शन में ले आते हो तो भाई इजीली आप यहाँ पे पहुँच सकते हो। क्वांट्स में यही नंबर 10 टू 11 का हो जाता है। तो आपको अगर सेक्शनल टारगेट बनाने हैं तो अराउंड आप लेके चलो भाई 10 मार्क्स वर्बल एबिलिटी के सेक्शन में जो एक सेफ स्कोर है, डिसीजन मेकिंग में 10 आ गया एंड क्वांट्स में अगर आपका लगभग 12 आ गया तो आपकी सेक्शनल कट ऑफ तो बहुत आराम से क्लियर हो गई, कोई टेंशन वाली बात नहीं, आप आराम से सारे के सारे कॉलेजेस की जो कॉल है वो फेच कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली अगर आप एचआर में देखोगे सेम टाइप से आपका डेटा वर्क करता है, तो हर एक सेक्शन में हम उतने क्वेश्चन कर देंगे जिससे हमारी सेक्शन कट ऑफ क्लियर हो जाए एंड ओवरऑल जो आपका टारगेट है वो है 35 प्लस। अगर हम 40 प्लस पहुँच जाए तो बहुत ही अच्छा है, फिर तो आप बहुत ही अच्छे स्कोर में आ जाओगे। हाउएवर अगर हम एक कॉम्पिटेटिव स्कोर चाहते हैं तो 35 plus is a good score जहाँ पे आप टॉप कॉलेजेस टॉप कोर्सेज से अपनी कॉल को एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे बात आती है सर मैं पूरा का पूरा पेपर कैसे अपने आप को एनालाइज करूँ, तो मैं भाई पार्ट ए की बात करूँ। अब ध्यान से यहाँ पे समझो, मैं सबसे पहले वर्बल की बात कर रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको कहा मेरे सामने 26 क्वेश्चन है, 16 क्वेश्चन मेरे आरसी के हैं एंड जो 10 क्वेश्चन है वो अराउंड नॉन आरसी के रहने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन आप पहले अटेम्प्ट कर लोगे, अटेम्प्ट फर्स्ट, ठीक है। उसके बाद जब आपके पास लास्ट में टाइम बचता है उसमें आप जितने आरसीज कर सकते हो उतने आरसीज आप यहाँ पे कर लोगे। इस चीज के पीछे मत जाना कि मैं सारे के सारे आरसीज अटेम्प्ट करूँगा, क्योंकि यहाँ पे टाइम काफी ज्यादा चला जाता है। तो कोशिश करो आउट ऑफ 16 क्वेश्चन आप कंफर्टेबली भाई 7 टू 8 क्वेश्चन मतलब हाफ आरसीज भी सॉल्व कर लो तो भी आपके एक बहुत डिसेंट पोजीशन यहाँ पे बन गए। तो अगर हम यहाँ पे टारगेट अटेम्प्ट्स लेके चलें तो जो 10 नॉन आरसी क्वेश्चन है यहाँ पे मैं मान के चल रहा हूँ 7 से 8 आपने अटेम्प्ट कर लिए और आरसी में से आपने 7 टू 8 अटेम्प्ट कर लिए, तो अराउंड अगर आप 15 टू 16 यहाँ पे अटेम्प्ट कर ले तो वर्बल में this is a safe score. इसके बाद हम आ जाते हैं डिसीजन मेकिंग, जो हमारा एक तरह से आप बोल सकते हो मेक और ब्रेक है पूरे पेपर का। देखो डिसीजन मेकिंग में आपके सामने 21 क्वेश्चंस है। अब ये जो 21 क्वेश्चन है ना, यहाँ पे आपको एक अप्रोच बिल्कुल नहीं फॉलो करनी है, वो है सिलेक्शन अप्रोच। भाई काफी बार बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन रीड करते हैं, आंसर को सिलेक्ट कर दिया, टिक कर दिया, वहीं पे गलतियाँ होनी स्टार्ट हो जाती है। आपको क्या करना है, क्योंकि डिसीजन मेकिंग में ना कोई भी आंसर सही या गलत नहीं होता। It is always said that there is no black और white, it is always grey and you have to pick the best shade of grey. तो अब आप बेस्ट शेड ऑफ ग्रे तभी पिक कर पाओगे जब आप एलिमिनेशन टेक्निक यहाँ फॉलो करोगे। बहुत ध्यान से ये चीज समझ लेना, मैं हमेशा यही चीज यूज करता हूँ डिसीजन मेकिंग में, यही रीजन है डिसीजन मेकिंग मेरे स्कोर 99.80 था। तो मेरी कोशिश ये रहती है कि भाई जो भी मेरे सामने ऑप्शंस आ रहे हैं, जो भी मेरे सामने क्वेश्चंस है, मैंने एक बार पैराग्राफ को रीड किया, डेटा को रीड किया, उसके बाद मैंने क्वेश्चन को गो थ्रू करा, फिर ऐसा नहीं है जो आंसर मुझे सही लगा उसको टिक कर दिया, नो, मैंने सारे ऑप्शंस को इवेल्युएट किया और मैंने एक एक ऑप्शन को एलिमिनेट किया कि भाई ये इस वजह से नहीं है, ये इस वजह से नहीं है, ये और बेकार आंसर है, तो लास्ट में जो आंसर बचता है वो मैं टिक कर देता हूं। तो ये अप्रोच मेरे लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहती है और इस 21 में से आप आराम से देख सकते हो 15 से 16 आपके अटेम्प्ट यहाँ पे बन सकते हैं अगर आपकी थोड़ी सी रीडिंग स्पीड सही है और आप चीजों को समझ पा रहे हो, क्वेश्चंस के अप्रोच समझ पा रहे हो, ठीक है। डिसीजन मेकिंग के ऊपर मैंने एक एक दो दो घंटे के आपको रिवीजन वीडियोस दी हैं, उसमें मैंने आपको पूरा का पूरा 5 स्टेप प्रोसेस समझाया था किस तरह से क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं। तो I hope आपने पूरा का पूरा वीडियो देखा है। इसके बाद अगर मैं क्वांट्स की बात करूँ तो क्वांट्स में मेरे सामने कितने क्वेश्चंस हैं?
28 क्वेश्चन है। अब इन 28 क्वेश्चन में से मैक्सिमम क्वेश्चन जो हर साल देखे जाते हैं वो अरिथमेटिक सेक्शन से, अरिथमेटिक, एल्जेब्रा एंड ज्योमेट्री से देखे जाते हैं, ठीक है। अब यार यहाँ पे बच्चों को गलती क्या हो जाती है सर, वो एक एक क्वेश्चन में लग जाते हो आप लोग। अब यहाँ पे आपको जो चीज समझनी है, अंडरस्टैंड करनी है वो ये है कि जैट में बहुत बार देखा गया कुछ क्वेश्चन आपके ट्रैप क्वेश्चंस होते हैं। हमें क्या लगता है, काफी बार हमें लगता है मेरा अरिथमेटिक स्ट्रांग है, मैं सारे क्वेश्चंस कर लूंगा, लेकिन एक दो क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो आपको लगता है तो आप कर लोगे, बट उसमें आपके फोर मिनट फाइव मिनट वेस्ट हो जाते हैं, जिससे पूरे पेपर की प्लानिंग खराब हो जाती है। तो आपको बिल्कुल ट्रैप क्वेश्चन से बचना है। और दूसरा मैंने जो जैट में ऑब्जर्व किया ओवर द ईयर्स, बहुत सारे आंसर्स आपके ऑप्शन से सॉल्व हो जाते हैं। तो ये आप अप्रोच जरूर यूज करना। जो भी आपको एक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन दिख रहा है, डिफिकल्ट क्वेश्चन दिख रहा है, आप उसके ऑप्शंस देखना, एंड ऑप्शन से जब आप वैल्यू पुट करोगे ना तो आप ये फिगर आउट कर पाओगे कि वही क्वेश्चन बहुत जल्दी आप सॉल्व कर पा रहे हो। तो quants में भी अगर आपका अरिथमेटिक थोड़ा बहुत स्ट्रांग है, आपने थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की हुई है, या फिर एल्जेब्रा और ज्योमेट्री आपने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, तो अराउंड भाई आप यहाँ पे 15 से 16 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो, जिसके बाद आप एक काफी कंफर्टेबल पोजीशन में आ जाओगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको चीजें क्या समझनी है कि quants में आपकी एक्यूरेसी स्ट्रांग होनी चाहिए। तभी मैं कह रहा हूं कि टाइम आपके पास बहुत है, 165 मिनट्स हैं और आपको करने कितने क्वेश्चन, आपको 75 क्वेश्चन करने हैं, तो आपके पास एम्पल टाइम है, मोर देन भाई डबल से भी ज्यादा टाइम है हर क्वेश्चन के लिए, तो आराम से आप टाइम स्पेंड भी कर सकते हो, सॉल्व भी कर सकते हो। एक्चुअल एग्जाम के टाइम ना आप एक फंडा फॉलो कर लो कि भाई मैं स्टार्टिंग के 15-20 मिनट्स ये करूंगा, जैसे वर्बल के नॉन आरसी क्वेश्चन, फिर मैं 30 मिनट डिसीजन मेकिंग करूंगा, मैं अप्रॉक्सीमेट 40 मिनट्स यहाँ पे quants में लगाऊंगा, एंड लास्ट में मैं क्या करूंगा, जो भी मेरे पास रिमेनिंग टाइम होगा उस टाइम में मैं उस सेक्शन में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करूंगा जो मेरे स्ट्रॉन्ग एरिया है, या फिर जिसके क्वेश्चन मुझे इजी लग रहे हैं, जिसके क्वेश्चन मुझे डुएबल लग रहे हैं। क्योंकि एंड में हमारा अप्रोच क्या है, एंड में मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि हर एक सेक्शन में मेरा भाई अराउंड 10 के आसपास स्कोर बन जाए एंड ओवरऑल जो मेरा स्कोर है वो भाई 35 प्लस पहुंच जाए। तो इस अप्रोच से मुझे लगता है आप 35 प्लस पहुंच सकते हो। बाकी भाई एग्जाम कंडीशंस में क्या कोई पर्टिकुलर सेक्शन बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, क्या कोई पर्टिकुलर सेक्शन काफी इजी है, किसी के क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर पा रहे हो, ये चीज आपको उसी टाइम प्रेजेंस ऑफ माइंड दिखाते हुए करनी है। लेकिन इतनी चीजों को फॉलो करने के बाद मुझे लगता है आप एक अच्छा स्कोर कर पाओगे। एक बार भी मत सोचना कि मेरी नेगेटिव मार्किंग हो रही है अनअटेम्प्टेड की, और बेकार का आपको पैनिक बटन ऑन करना ही नहीं है। कोई क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व हो रहा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, आप उसको छोड़ के नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करोगे। कहीं पे भी आपको ऐसा लगे पेपर बहुत डिफिकल्ट है तो ये चीज माइंड में फिट कर लेना, पेपर अगर आपके लिए डिफिकल्ट है तो वो सबके लिए डिफिकल्ट है, फिर कट ऑफ ओवरऑल कम हो जाएंगी। तो ऐसी कोई भी चीज, ऐसा कोई भी थॉट माइंड में मत आने देना एग्जाम कंडीशन में, जहां पे भाई आपका जो थॉट प्रोसेस है बिल्कुल क्लटर हो जाए एंड आप क्वेश्चंस को सही तरीके से अप्रोच ना कर पाओ। अदरवाइज जैट को कहा जाता है एक difficult exam, one of the most difficult exam माना जाता है। हाउएवर अगर आप स्ट्रेटेजिकली थोड़ा सा प्ले करो, अपने टाइम को सही से मैनेज करो, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो जो आपको आता है, अपने स्ट्रॉन्ग एरियाज पे प्ले करो, ट्रैप क्वेश्चन को थोड़ा सा अवॉइड करो, तो आप काफी अच्छा यहाँ पे स्कोर कर सकते हो। एंड बहुत सारे ड्रीम इंस्टीट्यूट्स हैं जो आपका वेट कर रहे हैं, जिनमें आप जैट के थ्रू जा सकते हो। तो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ 2022 में ये पेपर हमें स्टार्ट करना है, जो भी चीजें खत्म हो गई 21 में let it be, and अब हम एक नए माइंडसेट के साथ इस एग्जाम को अप्रोच करने वाले हैं, अटेम्प्ट करने वाले हैं। तो I wish you all the very best कि अपने एग्जाम को बहुत अच्छे से करो एंड I wish you कि आप अपने ड्रीम score को अचीव कर पाओ and then finally you can land in your dream college in 2022। तो wish you all a very very happy new year and all the best for the exam.